सुर्शंगम वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही दबाएं इस घंती के निशान को ताकि आप पाएं सुर्शंगम वीडियो एकदम फ्री आपके मोबाइल पर सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं मुकेश आपका फिर्स्टे स्वागत करता हूं सुर्शंगम में दोस्तों आज हम सीखेंगे राग भीम पलाशी चोटा खयाल अस्थाई और अंत्रा के आलाप तो सबसे पहले हम आरो अबरो को समझ लेते हैं राग भीम पलाशी थाट काफी का है गाओ और मी कोमल होता है अब रो के अंदर रे और धावर्जित होता है और अब रो के अंदर साथ सुर्ण है तो आरो अबरो देखते हैं नीसा गामा पानीसा सानी दापवा मागरे सा पकड़ एक बारो रिपीट कर देता हूं बार बार रिपीट करने का मेरा मकसद यह है कि आपकी मजबूरी हो जाएगी कि आपको यह सारी चीज याद होई जाएगा चलिए जाजारे अब आलाप चलेगा तो आलाप में क्या है कि सोला मात्रा के अंदर यह ख्याल है तो हमको क्या करना है मैं बिल्कु स्लो बताता हूँ जाजारे अपने मन देरे बाँ और फिर इसके बार में हम बोलते हैं सा नी पानी सा गारे सा जा जारे यानि कि हम इसमें स्वर बोलेंगे आप उसको आकार में भी बोल सकते हैं लेकिन हमको समझना है तो अभी स्वराव को समझना होगा ठीक है सा जो है इस पर देखेए तो ये जो है सा तो ये जो सा है तो सा के साथ में तीन मात्रा हो रहे हैं ये चीज़ देखना है मैं आपको कोशिश करूँगा कि लिख करके देऊं या तो आप चले जाएं www.sursangam.bhajan.com साइट के उपर वहाँ पर मैं इसका अलाप लिख करके आपको अस्ताई और अंत्रा का देल दूँगा अब ही आप देखिएगा समझ ये concept को और वहाँ से करके फिर वीडियो को आप देखेंगे तो बहुता लगा है सा चार मात्रा है सा नी पानी सा गारे सा जा जा रे ही अपनी बंदेरे बाद तो इसको वापस समझे क्या concept हुआ है जब हम गाएंगे तीन ताल के साथ में तो क्या रहेगा जा जा रे ही अपनी बंदेरे बाद सा नी पानी सा गारे सा जा जा रे ही अपनी बंदेरे बाद अगला पैतन है नी सा मामा पागा मगा रे सा जा जा रे ही अपनी बंदेरे बाद रिपट कर रहा हूँ नी सा मामा पागा मगा रे सा ये जो है इसकी पकड़ता है उसको भी इसमें आलाप में लिया है तो दोनों को देखिए जा जारे रिया तुनी मंदेरे बाद सानी इसा गारे रिया तुनी मंदेरे बाद इसमें क्या कर रहे है अब हम जो दो तो हमारे हो गए आकर आलाप तीसरा है तो तीसरे में क्या हुआ है यह पैटन है पूरा गामाब्वा नीदाब्वा गामाब्वा मंदेरे सा जा जारे रिया तुनी मंदेरे बाद सानी इसा जारे साजारे रिया तुनी मंदेरे रिया तीसरा हुआ है इसके बाद में अगला गामा पा नीधापा गामा मैं रिपीट कर रहा हूं तो जब यदुद् कर गामा गामा पा नीधापा था फिर उस बाद में फैसिए गामा पामा पामा गारेशा उसकी वाइज गामा पानी स lawn kijken प्osok पहुंच गये क्या मामा यह लिदिया और देखे चारों को रिपीट कर रहा हूं जो चार आलाप मैंने बताया है और ये गामा पानी साथ इसके बाद में इसकी जो अंतरा का पहला लाइन है सुन हो सदारंगे वो चालू हो जाएगा फिर हम हायर नोट के अंदर आलाप सीखेंगे ठीक है तो देखे चारों को मैं रिपीट कर रहा हूं जा जारें अपने बंदरवां सानिपरी सागारे साप जा जारें अपने बंदरवां नि सामापा गामागारे साजा जारें अपने बंदरवां गामा प्वानी गापा, गामा प्वा मदरसा, जाजारे इना भी पंदिरे बाद, गामा प्वा निगापा, गामा प्वानी सा, सुने हो सना रहे, तुम्मे उचाहते है अंत्रे के लाइन ले लिए हमने इसके तुरंत बाद में और फिर अब हम अंत्रे के हिसाब से जो आलाप है यानि हायर नौस के अंदर लेंगे ठीक है यह पहला है इसमें क्या किया है तो उसके बाद में जो इसका जो आलाप है वो क्या है वही चीज़ चालू होगी तो इसमें क्या हो पैटन हो है वो देखे सा किया फिर इसमें दो मात्रा तक है सा नीदा पामा गामा नीदा पामा गामा नीदा पामा नीदा सा नीदा पामा गामा पानीशा गामा पानीशा गामा पानीशा गामा पानीशा गामा पानीशा गामा पानीशा दो बार है सा नीदा प्वामा ऐसे रख सकते हैं सा नीदा प्वामा सा नीदा प्वामा ठीक है ये कर लिया सा नीदा प्वामा उसके बाद में तीन वार गामा पानी सा गामा पानी सा ठीक है और उसके बीच में एक-एक मात्रा का अंतर है तो कैसे है बिल्कु स्लो देखिए सुने हो सादा रंगे तुम्हे को चाहते है सानी दा पामा गामा मानिशा गामा मानिशा गामा मानिशा सुने हो सादा रंगे तुम्हे को चाहते है और फिर अगला मानिशा गारे सा अगला जो पैटरन उसमें क्या हुआ है इसको रटो पहले अगले वाले में क्या हुआ है एक तो यह पैटरन वा उसके बाद में सुने हो सदा रहे तो में को चाहत है सागी गार वा नेसाज़ हो सागी गामाप्वानिसाग्स मानिसा सुन हो सदा रहे, तुम्हे को चाहत है, मानिसा गारे सा, नीसा नीदा पामादा, मानिसा, मानिसा सुन हो सदा रहे, तुम्हे को चाहत है, क्या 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 तुम्हे को च इसका जो स्वरलीपी है दोस्तों मैं आपको अल्रेडी बता चुका हूँ फिर रिपीट कर रहा हूँ www.sursangambhajan.com उस पर जाईएगा आपको वहाँ पर राइटिंग में मिल जाएंगी आप वहाँ से देख सकते हैं तो तयार करें दोस्तों और कोई इश्यू हो तो कमेंट में लिखें और बस एक एक चीज के ओपर काम करते चलें जरूर आपका कमांड आता चला जाएगा और बस आसते रहें मुस्कुराते रहें और बस डेली एक नया वीडियो और हमेशा नई नई चीज से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अबस्त करें धन्यवाद झाल